समझ में भी नहीं आ रहा है कहाँ पे है, कैसे है, किससे बात करें, कुछ समझ नहीं आ रहा है हमको। सबसे पापा जी से बात हुआ है, पापा बोले हैं कि उसको मैसेज करो, बोलो रुकने के लिए। हम बोले भी हैं कि क्या कर रहा है, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। मैसेज भी पहले जा रहा था तो रिप्लाई कल हैप्पी बर्थडे का भी नहीं किया ढंग से।
हम्म
तो आज मैं बस इतना ही कहूँगा कि भैया प्लीज़ मैं तुमसे तुम्हारा पैर पकड़ रहा हूँ, कुछ भी ऐसा मत करना, बहुत लोग हैं, सब लोग हैं हम लोग तुम्हारे साथ, ऐसा फालतू खान सोचना भी मत। और
रिलैक्स।
मुझे नहीं पता है कि अभी ये अभी कितना क्या है, कुछ भी ये सब जो भी चल रहा है सब प्लीज़ बंद कर दो यार सब लोग। सबसे पहले अगर वो आ जाएगा उसके बाद अच्छे से बातचीत होगा। घर पे सब लोग परेशान भी हो रहा है कि मुझे लग रहा था कि हम एक बार पता बताओ हम ज़रूर आ जाएंगे, जहाँ भी है हम तुमको लेने आए।
So hello everyone, welcome back to my channel. तो मैं कुछ नहीं बोलूँगी, सीधे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो कल पिछले दो दिन से जो कुछ भी चल रहा है आप सब कुछ देख रहे हैं, जान रहे हैं, समझ रहे हैं, ठीक है। पूरी जनता देख रही है, समझ रही है, जान रही है, सारी चीज़ें हो रही हैं। तो जो चौंकाने वाली सच्चाई, हैरान कर देने वाली सच्चाई जो आई है, वो बहुत ही ना मन को एकदम अजीब तरीके से परेशान कर रही है। मुझे नहीं, सारी जनता को परेशान कर रही है। जो भी ऑडियंस उन्हें फॉलो करती है, देखती है, सभी लोगों के लिए एक ही दिल दुखाने वाली बात है और थोड़ी बहुत नहीं, बहुत ही ज़्यादा है। मतलब ये बोलें कि एक रिश्ते को ख़राब करना, एक ऐसी औरत, एक ऐसी औरत जो सोशल मीडिया पर अपने आप को एक देवी या आयरन लेडी क्या-क्या बताया गया, क्या-क्या बोला गया। उनके जगत भैया अपनी बहन को देवी समझते थे, मतलब ये समझते थे कि अगर जिसका पति चला जाए और इतनी हिम्मत करके वो यहाँ तक पहुँची है बिना किसी सहारे के और वो पूरा घर चला रही है, तो उसको आयरन लेडी बोला जाएगा, ठीक है। आप समझ रहे हैं सारी चीज़ें। मतलब आपको थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाएगी पर आप समझना एक एक पॉइंट। और फिर अभी सोशल मीडिया पर अभी भी क्या चल रहा है, जब कल क-, कम्युनिटी पोस्ट डाली गई सचिन द्वारा कि मैं सुसाइड कर लूँगा। अब यहाँ पर एक और बात बता दूं, मैं सचिन के बारे में, अ, बारे में क्लियर कर दूं कि सचिन एक जिद्दी टाइप का, एक चालबाज, हर तरीके का लड़का है। उसके पास हर चीज़ है। वो ज़िद्दी तो है, उनकी मम्मी खुद ही बोलती हैं वो बहुत ज़िद्दी है, अगर उसको जो करना है फिर वो करके ही रहता है। तो उसने जब मन में ठान लिया था कि मुझे नेहा को करना है, इसकी इज्जत की धज्जियां उड़ानी है, क्यों उड़ानी है वो भी समझ लो, सिर्फ अपने, अपने मीन के लिए, अपने खुद के खुद गर्ज जिसको बोलेंगे, अपने खुद के स्वार्थ के लिए वो नेहा को बदनाम करना चाह रहा था, सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए। क्यों? क्योंकि वो अभी भी नेहा के साथ रिलेशन में रहना चाहता था, उसको अभी भी रहना था रिलेशन में और रखना था, चाहे उसकी शादी हो जाए उसके हस्बैंड से, उसके बाद भी जो कुछ चल रहा है वो चाहता था कि वो चले, जिसके लिए नेहा तैयार नहीं थी, ठीक है, जिसके लिए वो लड़की तैयार नहीं थी। ये सारी बातें आप अब काफ़ी ऑडियंस सब जानती है, सब जानती है, मुझे कुछ यहाँ बताने की ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी मैं छोटा सा क्लियर कर देती हूँ। आज से आठ महीने जो कमरे का राज खुला था, जिसमें ये चिल्ला चिल्ला के बोल रही थी तेरे पति में है ही क्या ऐसा जो मैं तेरे पीछे, तेरे पति के पीछे पड़ूंगी। तो भैया आप समझ रहे हो, अब उस औरत को, वो उसी औरत उसके पति के पीछे पड़ी हुई थी और कितने कॉन्फिडेंटली बोल रही थी कि तेरे पति में है ही ऐसा क्या कि मैं तेरे पीछे, पति के पीछे पड़ूंगी, मेरे पीछे लड़कों की लाइन लगी हुई है। अब आ गई सच्चाई खुल के सामने। अब तुम सोशल मीडिया पर किस तरीके से अपना मुंह दिखाओगी? तुम्हें यार शर्म आनी चाहिए, तुम्हारा हस्बैंड खत्म हो गया, तुम्हारी एक पाँच छः साल की बेटी है और तुम अपने से इतने छोटे, क्या बताए यार, बोलने में भी शर्म आती है। वो भाई के ऊपर क्या गुजर रही होगी जो भाई कल लाइव आया था और आपकी साइड ले रहा था, अपनी बहन की साइड ले रहा था। किस तरीके से उसने बोला, उसको बोलना पड़ा हर सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे कि मेरी बहन कैरेक्टरलेस है। उसने ऐसा किया, वो खुद मानने को तैयार है। क्यों तैयार है? क्योंकि सचिन के पास सारे सबूत हैं इस चीज़ के। अगर वो मना कर देता तो सचिन सारे सबूत लेकर आ जाता और क्या-क्या चीज़ें फिर वो खोलता, उससे और ज़्यादा बदनामी होती। वो नहीं चाहता था कि सारी कोई चैट्स या जो कुछ भी उसके पास रिकॉर्डिंग है वो सोशल मीडिया पर सामने आए, इसीलिए उसने ये मान लिया कि हाँ मेरी बहन ने कुछ गलत किया है। ठीक है, गलत किया है उसकी बहन ने, सभी लोगों ने एक्सेप्ट कर लिया, पर सचिन इसमें पूरा उसका साथ साथ था, मतलब उसका सहभागी था, पूरा सहभागी था। सचिन की भी पूरी गलती है। सचिन को नहीं पता है कि मेरी एक फैमिली है, मेरी भी पत्नी है, और जिसके साथ उसका अफेयर चल रहा है वो एक बच्चे की माँ है, उसको ये बात दिमाग में नहीं आ रही है, वो भी कोई दूध पीता बच्चा नहीं है। तभी उसने कहा जगत भैया ने कि ताली एक हाथ से नहीं बजती, ताली दो हाथ से बजती है। ठीक है, जब <clears throat> आठ महीने पहले कमरे का राज खुला तब समझ गए थे जगत दीदी के भाई कि इनके बीच में कुछ गड़बड़ है, इनके बीच में कुछ गड़बड़ है, वो समझ गए थे। इसीलिए जल्दी जल्दी से नेहा को कस्में खिलाई गई, कस्में दी गई जगत दीदी को कि आपको शादी करनी है, अगर आप शादी नहीं करेंगे तो जो कुछ भी उन्होंने लिया हो प्रॉमिस अपनी बहन से लिया, तभी वो शादी के लिए मानी और फटाफट से उनकी शादी और इंगेजमेंट की तैयारी शुरू कर दी गई और लड़का ढूंढ के शादी करवा दी गई।
ये सारी बातें हुई, पर मैं अब सब कुछ बातें आप लोग देख रहे हो, कम्युनिटी पोस्ट आ रही है सचिन की, पर सचिन इतना बेशरम, इतना बदतमीज़ होगा मैंने कभी सोचा नहीं था कि जब वो भाई अपने लाइफ में मूव ऑन कर रही है, वो सारे रिश्ते ख़त्म करना चाहती है। कुछ बातें ऐसी होती हैं, अगर आपके बीच में कुछ गलतियां हो गई, कुछ मिस्टेक्स हो गई, तो आप ये सोचते हैं कि चलो हम लोगों से जाने अनजाने गलती हो गई, अब भाई तुम्हारी बीवी है, तुम भी अपनी नई लाइफ स्टार्ट करो, अब मेरी भी शादी होने जा रही है, मैं भी अपनी नई लाइफ स्टार्ट करती हूँ। तो नेहा वही करने जा रही थी, जगत दीदी वही करने जा रही थी, पर सचिन को यह मंजूर नहीं था, क्योंकि सचिन का अट्रैक्शन इतना डीपली हो गया है नेहा के साथ में कि अब वो नहीं हो रहा है उससे अलग, वो नहीं होना चाहता। वो मनीषा को अभी तक धोखे में रखे हुए था। आप समझ रहे हैं, भोपाल वाली बात जो हुई है तब तक वो इन लोगों की बात होती थी, इन लोगों का मिलना जुलना जो कुछ होता था नहीं होता था, पर चैटिंग तो होती थी इन लोगों की। और नेहा फिर नहीं चाहती थी कि ये सब कुछ हो, तभी सचिन ने खुद बताया, नेहा के आ, क्या नाम, जगत दीदी के भाई ने बताया कि भाई वो सुसाइड करने की कोशिश किया। जो हम लोग अनुमान लगा रहे थे वो बिल्कुल सही था कि सचिन ने सुसाइड करने की कोशिश की थी। फिर इनके मम्मी की तरफ से फोर्स किया गया, सचिन की मम्मी की तरफ से, कि एक बार नेहा से बात करवा दो। अब भाई बात हुई होगी नहीं हुई होगी, क्या बात है, ये लोग आपस का अपना मैटर देख लें। सारी बातें क्लियर हो जाती हैं। बट जब यहाँ पर एक औरत आती है कि एक औरत के सपोर्ट में कि सोशल मीडिया पर ये सारी चीज़ें नहीं आए, तो उसको क्यों गलत साबित किया जा रहा है। मैं बात कर रही हूँ अलका की। अलका यहाँ पर बहुत अच्छा काम कर रही है, वो नहीं चाहती थी ये सारी चीज़ें सोशल मीडिया पर आए, इसीलिए उसने जगत दीदी को और सचिन को बुलाकर आपस में बोला, फ़ोन पे बात करवाकर, भाई अपना ये मामला है, आप एक फैमिली मैटर है, घर में ही सोल्व कर लीजिए, इसको शॉर्ट आउट कर लीजिए, सुलझा लीजिए, सोशल मीडिया पर मत आने दीजिए। भाई एक औरत की ज़िंदगी का सवाल है, एक औरत नहीं, यहाँ पर तीन ज़िंदगियों का, तीन नहीं बोलेंगे चार ज़िंदगी, सुमित, जगत दीदी, मनीषा और सचिन, चार ज़िंदगी। और तो और एक छोटी बच्ची है उसके सा, साथ में पिस रही है, वो ये सारे वीडियोस देखेगी बड़े होके तो उसके ऊपर क्या दिल और दिमाग पर गुजरेगा। ये बात तो पहले ही जगत दीदी को समझ में आ जानी चाहिए थी। जब मैं जब ये कुछ गलत काम कर रही थी, समझ में नहीं आ रही थी मैं क्या कर रही हूँ, कभी मेरी बेटी है इसको पता पड़ेगा सोशल मीडिया पर, या फिर मेरे परिवार में भी अगर ये सारी चीज़ें खुलेगी तो वो मेरे बारे में क्या सोचेगी, क्या सोचेगी। अब अब सोचो आप वो क्या सोच रही होगी, पूरी फैमिली पे आप पे क्या गुजर रही है, आपके ससुराल वाले पे क्या गुजर रही होगी। सब लोग एकदम थू थू कर रहे हैं जगत दीदी के ऊपर, इतना थू थू कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा गलती जगत दीदी की बताई जा रही है, क्योंकि उनकी एज इतनी है कि उनको मेच्योर हो जाना चाहिए कि भाई मैं कौन हूँ, मेरी क्या पोजीशन है और मेरे साथ एक छोटी बच्ची है और मैं क्या करने जा रही हूँ।
दिमाग में नहीं आया, अपनी बेटी का भी ख्याल नहीं आया। सोशल मीडिया पर आप सबको एक आ, अपना इंस्पायर करती हो, आपको सब मानते हैं कि ये इतनी अच्छी लेडी है कि सब कुछ हो गया इसके साथ में और इसने अपनी लाइफ सेटल करी और पूरे परिवार को लेकर चल रही। पर अब आपके उस इमेज का क्या होगा? मतलब आप सोशल मीडिया पर फेक दिखा रही थी, जितने आपके यूट्यूब पर वीडियो हैं आप पति के नाम पे सब धोखा कर रही थी। जो आपका पति चला गया, सर स्वर्गवासी पति जो आपका चला गया, उसके नाम पर आप धोखा कर रही हैं, लोगों को चीट कर रही हैं, लोगों के इमोशंस के साथ खेला आपने, लोगों के इमोशंस के साथ खेला आपने। आपकी इतनी बड़ी वाइटी फैमिली है, वो वाइटी फैमिली अब आपके बारे में क्या सोचेगी? पर ये सारी चीज़ें होने के बाद में मैं सिर्फ यहाँ पर ये वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है, पर आप लोग खुद सोचिए, खुद बताइए कि चलो ठीक है सब कुछ हो गया, दो लोगों के बीच में अगर गलती हो गई, जो कुछ हो गया ठीक है, पर सचिन को क्या इस तरीके से आना चाहिए था, बोलना चाहिए था सोशल मीडिया पर? नहीं बोलना चाहिए था। सचिन अपने आप को एक टीचर बोलते हैं, एक शिक्षक बोलते हैं, क्या शिक्षक ये शिक्षा देता है? ऐसे शिक्षा देता है कि आप एक औरत का मान सम्मान इज्जत को सोशल मीडिया पर ऐसे तार तार करके बिखेर दो? नहीं देता ना। सचिन ने सबसे बड़ी गलती करी और मनीषा ने भी उसका साथ दिया। उस समय जब ये लोग गलती कर रहे, जब वो अपने लाइफ में आगे बढ़ रही है, उसकी सगाई हो गई, अब थोड़े दिन बाद उसकी शादी होने वाली थी। अब बताओ अगर शादी टूट जाती है तो क्या होगा भाई, क्या होगा? तुम्हारी तो शादी है करी हुई, तुम्हारी तो बीवी भी है, पर तुम्हें तो सोचना चाहिए कि उसके बच्ची है, उसको एक परिवार मिल रहा था, तो क्यों नहीं शादी होने दी? और उसके क्या बोलूँ, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। मतलब बता रहे ना, कल से तो सोशल मीडिया पर ऐसा चल रहा है, फिर कहीं आप बोल रहे मैं फांसी लगा लूँगा, फिर हॉस्पिटल का दिखाया जा रहा है कि हॉस्पिटल में एडमिट हैं, इतनी सारी चीज़ें हो रही हैं ना। मतलब ऑडियंस के इमोशन से सबसे ज़्यादा खेला गया है यहाँ पर, सबसे ज़्यादा ऑडियंस को बेवकूफ़ बनाया गया है दोनों तरफ से, चाहे सचिन हो चाहे नेहा। और एक और बात जो सबसे बड़ी समाज में इन लोगों ने गलती गलत शिक्षा पहुंचाई है, नंबर एक, <clears throat> भाई बहन के रिश्ता को ख़राब कर दिया, ठीक है। अब जो औरतें ऐसी हैं, इनके समान हैं, नेहा के समान, वैसे ही काफ़ी चीज़ें हैं समाज में आजकल, आप जानते हैं कि क्या दर्जा रहता है एक औरत का, एक लड़की का, किस तरीके से उसको रखा जाता है, आप लोग समझते हैं। और काफ़ी जब हमारा जो समाज है विचार, खुले विचार वाला हो गया ना, तो जो इन लोगों की वजह से है ना, अब माँ बाप को, सास ससुर को अपनी बहुओं के बारे में सोचना पड़ेगा। मतलब आपके माँ बाप ने आपको छूट दी कि आप चलो यूट्यूब पर पैसा कमा रही हो तो तुम्हें ज़रूरत है सारे क्रिएटर से मिलने की और अपना सारे जो भी आप लोग मीटअप करते थे वो सारी चीज़ें करने की, तो उस चीज़ का गलत फ़ायदा उठाया गया। अब कौन ऐसे माँ बाप होंगे जो अपनी अगर ऐसी बहू है या चलो बेटी भी है तो उसको ऐसे खुला छोड़कर इंजॉय करने के लिए जाने देंगे? जब सोशल मीडिया पर ये समाज में ये संदेश आप लोगों के द्वारा पहुंचाया जा रहा है। मतलब छोटी-छोटी गलतियों से ना बहुत सारी बड़ी गलतियां भी हो जाती हैं। तो मैं लास्ट में सिर्फ यही बोलना चाहूँगी, अभी भी जो लोग नेहा सचिन पर वीडियोस बना रहे हैं, अभी भी उनकी इज्जत को तार-तार करने में लगे हुए हैं, तो प्लीज़ आप ये कोशिश कीजिए कि अब ये सारी चीज़ें ज़्यादा ना फैलें। भाई हम भी एक औरत है, हमारी भी बेटी है, पता नहीं कल को क्या किसके साथ हो जाए। तो हम लोग तो कोई नहीं चाहता कि एक औरत की समाज में इस तरीके से धज्जियाँ उड़े। हाँ, वो बात सब अब लोग ये बोलेंगे कि गलती उसी की, गलती किसी की भी हो, ठीक है, गलती थी उसकी, वो मान रही है, वो एक्सेप्ट कर रही है, पर वो अपनी लाइफ में अब मूव ऑन भी तो करना चाहती थी ना, आगे बढ़ना चाहती थी। फिर सचिन की गलती हुई, सचिन ने क्यों उसको मैसेज कर रहा है, क्यों उसको बोल रहा है कि मुझसे बात करो। अरे भाई, अब उसने बोला कि तुम अपनी लाइफ में मूव ऑन करो, जब हो गया सो हो गया, उसको भूल जाओ। पर नहीं, सचिन को इस चीज़ को, रिलेशन को आगे रखना था, वो अभी तक रखना चाहता था, इसीलिए वो उसने कल लाइव, इसीलिए लाइव आया वो। उसने ये बोला कि मैं लाइव आऊँगा, मुझसे बात करो, मैं नहीं तो लाइव आकर सब जो पुरानी बातें हैं मैं वो बता दूंगा। तो उसने बोला बता दो, जो तुम्हें करना है वो करो। ये इस चीज़ के बारे में मनीषा को भी नहीं पता है। मनीषा तो क्या बताएं ना, ऐसा लगता है कि गुड़िया है, बिल्कुल चुपचाप बैठी हुई, सुनना है वो क्या है क्या नहीं। कभी भी उसने गलत को हमेशा सचिन का साथ दिया, गलत हो सही हो, या हो सकता है उसे चीज़ें पता ना हो, पर मनीषा ने चुप रह के बहुत गलती करी। यहाँ तक कि इवन मैं तो कह रही हूँ अभी तीन दिन पहले भी वो चाहता था कि नेहा उससे बात करे, ये चाहता था, शादी भले कर ले सुमित के साथ में, पर मुझसे बात करे, वो ये चाहता था। वो मनीषा को नहीं चाहता है, उससे मन से प्रेम नहीं करता है, वो प्रेम करता है नेहा जगत दीदी से ही प्रेम करता है, सच्चा प्रेम करता है, जहाँ तक I feel. शायद इसीलिए उसको छोड़ना नहीं चाहता। कहीं ना कहीं शायद अरमान मलिक से सब लोग इंस्पायर हो रहे हैं कि भैया दो बीवी रखो, दो बीवी रखो, जिससे मन आ जाए, जिस पे मन आ जाए उससे शादी कर लो। बहुत ही समाज में गलत संदेश जा रहा है, बहुत ही ज़्यादा गलत संदेश। मैं इसको बिल्कुल भी बोलूँगी नहीं कि आप लोग इसको मानो या फिर इसको सपोर्ट में रहो, बहुत गलत है। जो गलत चीज़ है वो गलत है। तो गाइस यही बताऊंगी कि प्लीज़ अब एक औरत को बदनाम करना बंद कर दीजिए। काफ़ी कुछ हो गया, सब लोग सोशल मीडिया पर जान गए हैं क्या हुआ क्या नहीं हुआ। अब बातें तो बहुत सारी एक्सपोज हो ही गई हैं, बट क्या ही कर सकते हैं। चलिए वीडियो ख़त्म करती हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।